कि हेलो फ्रेंश आज हम बनानी जारी कंडेंस मिल्क बहुत आसल तरीकी से भी मतना जाता है बहुत आसानी तो हम गल्पें बड़े आसान से बना सकते हैं और कम बजिट में बना सकते हैं यहाँ पर नाने तो सौ ग्राम सुगर है और यह मैंने एक पिंच बेकिंग सोडा लिया है अगर आप मेरिजर करेंगे तो वन बई फोर्ट भी ले सकते हैं अब यह दूद को नौन स्टिकी पैन में ट्रांसपर कर देंगे यह प्रेंस पर मैंने पैंच रहा दिया है कैस की पर मैंने फुल रख चीजों को बनाने में बहुत ज़्यादा चीजों में यह यूज किया जाता है तो हम घर पे आसान से बना सकते हैं अब हम दूद में अच्छे से उबा लाने देंगे यह दिकी हमारे दूद में उबाल आ गया है अब हम गयास की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें हम यह मेल्ट होने तक हम इसे चलाएंगे अब फ्रेंस पेशन्स के साथ हमें दीरे दीरे इसे लो फ्लेम पे चलाते रहना है लो मीडियम कर सकते हैं मीडियम अगर आप चलाते समय थोड़ा मीडियम रखिए फिर वापस लो कर दीजिए बीच बीच पे चलाते रहिए और हां अग इसे चलाते हुए फ्लेम पर पगाला है हमारी सख्कर पुरी मेल्ट हो गई है अब हम इसमें ये बीकिंग सोडा जो हमने लिया तब डाल देंगे एक बीकिंग सोडा प्रंस डालेंगे इक वार हमारा दूद वापस आसी उबाल आएगा हमें चलाते रहना है थोड़ा अब वापस छलाते समय मीडियम कर देने एक Ari Vertati यह देखिए दूद हमारा आधा हो गया है इसे कॉनर से निकालते हुए चलाइए बीज-बीज में गयास की फ्लेम लोग मीडियम करते रहें चलाते रहें इसकी कंसेंटेंस से और थोड़ी पतलिया और इसे और थिक होना चाहिए इसे और थिक होने तक हम चलाते रहेंगे यह देखिए आप देख सकते हैं यह दूद भी हमारा इतम थिक हो गया है थोड़ा सा और इसका कलर भी चोई चेंज हो गया है तम क्रीमी कलर हो गया है इसे हम ऐसे कॉनर से सब नहीं हटाते हुए मिक्स करते हुए चलाना है इसकी कंसेंटेंसी और थोड़ी थिक चाहिए फ्रि लेखनी है इसे में और थीक नहीं करना है यह देखिए अब देख सकते हैं इसे हम बिलकुल एक्दम ठंड़ा होने देंगे तिर हमारे जार में भर लेंगे अगर Most करना है और कॉनर से से पुरा हटा कि इसे अच्छे से मिक्स करना है अगर आपको ज्यादा थीक चाहिए तो यह देखिए इसे एक कंटे के लिए थंडा होने के लिए फिर च्वूड़ दिया था अब मैंने चार में बर लिया है आप ऐसे कोई डबे में एर टाइट कंटेंबर बर दीजिए और इसे एक महिने तक आपन प्रीज में स्टोरेस कर सकते हैं यह हमारा कंदेल मिल बनके तयार हैं एक बात का फ्रेंस ध्यान रखिए कि आप दूद को जब चलाते हैं तो हर एक दो मिनिट में चलाते रहिए और कौनर से निकालते रहिए बीच में नीचे चीपकना नहीं चाहिए फ्रेंस दूद्ध वनना हमारा मिल्क कर कंदंस मिल्क का टेस्ट जो है थोड़ा बिगर सक सकता है यह देख सकते हैं यह हमारा बन के तयार है अगर प्रेंस आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिए हमेशा की तरह सब्सकाइब कीजिए और कोई वीडियो ट्रहेगा तो कमेंट बॉक्स में मेरे साथ जरूर शेर कीजिए मेरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू और मेरा वीडियो एन तक देखिए